Hello students, welcome to Unacademy Foundation channel. Myself Gaurav. आज जो हम आपसे टॉपिक डिस्कस करना चाहते हैं वो बहुत ही आप लोगों के करीब है। Class 10th के स्टूडेंट्स, बोर्ड पास में आ रहा है, टेंशन बढ़ रही है कि कैसे होगा, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। बहुत ही अच्छी एक चीज़ जो मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पे सोची है कि क्यों ना एक ऐसा टॉपिक कवर करें पहले हम जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि अगर हम इस टॉपिक को करते हैं तो हमारी दो तीन चीज़ों की कॉन्सेप्ट एप्लीकेशन ऑफ trigonometry भी कवर हो जाती है। तो trigonometry जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है टेंथ के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? अगर हम बात करते हैं कि भाई यही चैप्टर क्यों, क्योंकि बेटा यही चैप्टर जो है आपका इलेवेंथ ट्वेल्थ या फिर जब तक आप मैथ करोगे trigonometry आपका पीछा नहीं छोड़ेगी, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं टॉपिक को। तो सबसे पहले दिमाग में आता है कि trigonometry हमको पढ़ना ही क्यों है, ठीक है। ये भी बच्चों के दिमाग में आता है कि क्या है trigonometry. बेटा अगर हम इसको ध्यान से देखें trigonometry, तो कहीं ना कहीं अगर मैं इसको हिंदी में पढ़ता हूँ, ठीक है, उसको कहते हैं त्रिकोणमिति, ठीक है। क्या पढ़ते हैं हम? त्रिकोणमिति। तो कहीं ना कहीं हमको इसमें क्या फाइंड करने होते हैं, एंगल्स फाइंड करने के फाइंड काम आते हैं हमारी trigonometry, साइड्स को फाइंड करने के काम आती है। तो अगर हम कभी कोई बिल्डिंग है उसकी हाइट है, ठीक है, और वहाँ पे एक कार है, एंगल निकालना है, हाइट निकालनी है, ठीक है, या फिर हम बात कर सकते हैं कि किसी डिस्टेंस है चीज़ों के बीच में, हम वहाँ सब चीज़ों के लिए क्या यूज़ कर सकते हैं, trigonometry को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं टॉपिक को। तो सबसे पहले अगर हम trigonometry की बात करते हैं तो आज केवल हम कंटेंट के ऊपर बात करेंगे कि कैसे क्वेश्चन आते हैं और क्या-क्या हमारे यहाँ पे हम अप्लाई कर सकते हैं, ये हम नेक्स्ट क्लास में बात करेंगे क्वेश्चंस के ऊपर। जो भी हमारे प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन है उसको हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। आज हम पूरा थ्योरी पार्ट देखेंगे कि trigonometry में क्या-क्या चीज़ें हैं थ्योरी के अंदर। तो देखो सबसे पहली बात कि हमारी जो टेंथ क्लास में है trigonometry वो किस में है, हमारी एक्यूट एंगल पे है, ठीक है। कि भाई एक एंगल हमारा 90 दिया हुआ है, एक ट्रायंगल है ए बी सी, यहाँ पे एक एंगल है थीटा, ठीक है, क्या दिया हुआ है, एक एंगल हमको थीटा दिया हुआ है। तो ऑब्वियसली ये वाला एंगल कितना होगा, 90 माइनस थीटा। ये बात हम लोगों को ध्यान रखनी है। भाई एक एंगल हमारा थीटा है, दूसरा एंगल क्या होगा, 90 माइनस थीटा। तो थोड़ा सा अब हम इसमें चाहते हैं कि होता क्या है। बेटा आप सबको पता होगा, बिल्कुल बेसिक से बता रहा हूँ, ये परपेंडिकुलर है, ये बेस है और ये हाइपोटेनियस है। राइट एंगल ट्रायंगल का हम सबको ये बात पता होती है। तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो we know that जो हाइपोटेनियस का स्क्वायर होता है वो परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस के स्क्वायर के बराबर होता है। तो अब ये तो बिल्कुल बात सही है सर, ठीक है। कुछ ट्रिपलेट्स हैं जो हम लोगों को पता होने चाहिए, कुछ ट्रिपलेट्स जो हम लोगों को पता होने बहुत ज़रूरी हैं, वो क्या होते हैं और ट्रिपलेट्स होते क्या हैं। देखो थ्री फोर फाइव जो भी हमारे पाइथागोरस थ्योरम इसकी हम बात करते हैं, अगर मैं तीन का स्क्वायर करता हूँ और चार का स्क्वायर करता हूँ, उनको ऐड करता हूँ तो फाइव का स्क्वायर मिलता है, ठीक है, ये बात सबसे पहली। दूसरी बात अगर हम बात करते हैं सिक्स एट टेन, बेटा इनका बहुत यूज होगा जब आप क्वेश्चंस करोगे और आपको याद है तो। फाइव ट्वेल्व थर्टीन, उसके अलावा अगर हम बात कर रहे हैं नाइन ट्वेल्व फिफ्टीन, बिल्कुल सही, ठीक है। इसके आगे और अगर आगे हम जाते हैं इसमें ही तो हमारा होता है एट फिफ्टीन सेवनटीन, फिर होता है हमारा सेवन ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव, ये सब क्या हमारे पाइथागोरस ट्रिपलेट्स, ठीक है, सब क्या हमारे पाइथागोरस ट्रिपलेट्स जो हमारे जब हम क्वेश्चन करते हैं तो हमारे यूज होते हैं, ठीक है। अगर आपको ये याद होते हैं तो बहुत जल्दी आप क्वेश्चन बना सकते हो, ठीक है। और भी होते हैं तो अभी आप इतना ही याद करिए, ठीक है। तो ये आपके कह सकते हैं हम एनसीईआरटी में बहुत ज़्यादा बार यूज हुए हैं पाइथागोरस जो हमारे ट्रिपलेट्स हैं। चलिए आगे चलते हैं थोड़ा सा इस पर ही अब हम, कि हमको पता है कि साइन क्या होता है। जब हम बात करते हैं यहाँ पे तो ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये एंगल हमारा थीटा है, ये एंगल 90 माइनस थीटा है, ठीक है। तो जब हम इसकी बात करते हैं कि ये परपेंडिकुलर है, ये बेस है और ये हाइपोटेनियस है, तो हम थोड़ा सा अब यहाँ पे सोचेंगे चीज़ों को, ठीक है, ध्यान से समझना कि भाई साइन थीटा क्या होता है, वी नो दैट. अब हमको यहाँ पे साइन थीटा आप लोग बोल देते हो सर पी अपॉन एच होता है, ठीक है, यानी कि हमने ये लिख लिया पी अपॉन एच, ठीक है। चलो कॉस थीटा आप बोलोगे सर बी अपॉन एच, ये सबको पता है आई थिंक, बिल्कुल बेसिक चीज है, ठीक है। टेन थीटा, यहाँ पे हमारी बेटा कुछ चीज़ें चलती है, साइन कॉस टेन, ये टर्म्स हमारी इंक्लूड हो जाती हैं, ठीक है। बिल्कुल अगर हम बात करें तो टेन थीटा क्या होता है, पी अपॉन में बी। अब कॉसेक, कॉसेक क्या है हमारा यहाँ से एच अपॉन में पी, फिर सेक क्या है हमारा एच अपॉन में बी, कॉट क्या है हमारा बी अपॉन में पी। बहुत आती है सर ये याद कैसे करें, ये तो याद ही नहीं हो रहा, पैटर्न इतने सारे हो गए कि याद ही नहीं हो रहा। बेटा एक ट्रिक है जिसको हम यहाँ पे यूज़ करते हैं, उस ट्रिक को याद रखना, याद करने के लिए ट्रिक यूज़ होती है। पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले, हर हर भोले पंडित बद्री प्रसाद, इस ट्रिक को हम लोग यूज़ करते हैं जब क्वेश्चंस करते हैं तो, ठीक है। अगर याद नहीं हो रहा है तो, अगर याद है तो well and good. P upon H, Pandit Badri Prasad हर हर भोले, हर हर भोले पंडित बद्री प्रसाद, ये चीज़ आपको याद रखनी है। बहुत सारे इसके नए नए हम कह सकते हैं कि शॉर्ट ट्रिक बन रही है, तो जो मेरी ट्रिक है वो यही है, ठीक है। चलो अब यहाँ पी अपॉन एच क्या होता है, साइन, ठीक है, B upon H cos, P upon B tan, ये कॉसेक, ये सेक, ये कॉट, ये बात ध्यान रखना। फॉर्मेट हमारा रहता है sine, cos, tan, cosec, sec, cot, ठीक है, ये बात आपको याद रखनी होगी। बात अब इसको ही हम ध्यान से समझेंगे। देखो इसको जब आप ध्यान से देखोगे पूरे इसको फॉर्मेट को, तो इसमें से क्या क्या चीजें मिल रही हैं भाई। ये P अपॉन एच है, ये एच अपॉन में पी है भाई, एक P अपॉन एच है, एक एच अपॉन पी है। तो क्या मिल रहा है इससे बेटा, अगर हम यहाँ पे ध्यान से समझें एक चीज को कि P अपॉन एच और एच अपॉन में P, अगर हम इसकी बात जो कर रहे हैं तो क्या एक दूसरे के ये हमको रेसिप्रोकल दिख रहे हैं? एक P अपॉन एच है, एक एच अपॉन में P है, यस और नो। इसी टाइप से कॉस और सेक को देखो, B upon H, H upon B reciprocal दिख रहे हैं, टेन और कॉट भी दिख रहे हैं। तो इन सबसे भी हमारे कुछ फॉर्मूले बने, वो क्या फॉर्मूले बने भाई कि साइन का जो रेसिप्रोकल आया वो आया कॉसेक, यस और नो। हाँ, कभी कभी ऐसा होता है हमें फॉर्मूले पता ही नहीं होता, हम याद कर रहे हैं और याद करने की जरूरत नहीं है अगर हमको चीजें समझ में आ रही हैं तो, ठीक है। तो अगर मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई करूँ, ध्यान से देखो, मल्टीप्लाई कर दिया हमने, यहाँ पे भी वन है ना, तो क्या हो जाएगा बेटा, साइन थीटा कॉसेक थीटा किसके बराबर आ जाएगा मेरा, ठीक। चलो आगे चलते हैं, कॉस थीटा वन अपॉन में सेक थीटा, भाई कॉस का रेसिप्रोकल क्या है, सेक, सेक का रेसिप्रोकल क्या होगा, कॉस। तो इसको हम कह सकते हैं cos theta into sec theta is equals to one, मतलब कि अगर मेरे को सेक निकालना है तो वो कॉस का रेसिप्रोकल होगा, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। Now tan theta one upon में कॉट, ये टेन का रेसिप्रोकल क्या है, कॉट, तो tan theta into cot theta one भी होता है। अब थोड़ा सा जब भाई साइंटिस्ट बैठे सब चीज़ें सोच रहे थे तो उन्होंने एक चीज़ और सोची, ध्यान से समझेंगे हम उस चीज़ को, क्या सोचा उन्होंने भाई, उन्होंने एक चीज़ सोची कि अगर ये मेरा P अपॉन में B आ रहा है, ध्यान से समझो बेटा, P अपॉन में H आ रहा है, क्या आ रहा है, P अपॉन में H, और ये आ रहा है B अपॉन में H। एक चीज अगर मैं इन दोनों को डिवाइड कर दूं, H से H तो कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा क्या, P अपॉन में B, यस और नो। तो P अपॉन B तो मेरा टेन था, तो उन्होंने यहाँ पे क्या सोच लिया, अच्छा ये तो एक रिलेशन निकल गया कि जो टेन थीटा है P अपॉन एच क्या था, ये साइन था, B अपॉन एच क्या था, कॉस था, कि जो टेन थीटा है इसका मतलब है वो साइन अपॉन कॉस के इक्वल है, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। फिर आगे इसी टाइप से अगर हम कॉट की बात करते हैं तो कॉट क्या होगा, कॉट फिर रेसिप्रोकल है, तो कॉट थीटा क्या होगा, कॉस अपॉन में साइन। ये तो बिल्कुल बेसिक पार्ट है, आप सबको पते होंगे, ठीक है, फॉर्मुलेज हैं सारे के सारे। तो आज पूरा हम पहले एक बार थ्योरी देख लेते हैं और फिर उसमें कुछ ऐसे पॉइंट्स जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे हमारे लिए, वो हम उनको भी देखेंगे। नाउ अब ये बात यहाँ तक हमारी क्लियर है। तो अब कभी-कभी चीज़ें ऐसी आ जाती हैं कि सर इनका यूज़ क्या है, कैसे हमको यूज़ करते हैं। ये ए है, ये बी है, ये सी है। ध्यान से समझेंगे इस चीज़ को कि एक ए बी और सी हमको चीज़ें दी हुई हैं। तो भाई ये तो हमारा हो गया परपेंडिकुलर, ठीक है, ये हो गया हमारा बेस, ये हो गया हमारी हाइपोटेनस। ध्यान से समझनी है एक चीज़, अगर आप थोड़ा देखोगे तो ध्यान से। अगर मेरा एंगल है यहाँ पे, ठीक है, और मुझसे पूछा गया है साइन सी, तब आप क्या लिखोगे, एंगल के, एंगल के सामने वाली साइड हमेशा क्या होगी, ये बात आपको ध्यान रखनी है, परपेंडिकुलर होगी। 90 डिग्री के सामने वाली साइड क्या होगी, हाइपोटेनियस होगी, बेस हमारा एज इट इज रहता है, ठीक है। तो साइन क्या होगा हमारा यहाँ पे, we know that A sine C अगर निकालना है, ए बी अपॉन, भाई साइन सी हमें निकालना है, तो ए बी के साथ हमारा क्या आ जाएगा, ए सी, ठीक है। कॉस सी भी आप निकाल सकते हैं इजिली, बी सी अपॉन में ए सी। बट क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या आया, अगर मैंने बोल दिया साइन ए निकालो और कॉस ए निकालो, तो कमेंट बॉक्स में बताना जरा क्या होगा आंसर। साइन ए कॉस ए क्या होगा बताओ जरा कमेंट बॉक्स में एक बार। तो थोड़ा सा अब हम इस चीज को और जानेंगे कि साइन ए को जब मैं देख रहा हूं कि एंगल यहां पे आ रहा है, कहां आ रहा है एंगल, यहां पे आ रहा है, तो एंगल के सामने वाली साइड क्या थी, अगर हम बात करते हैं कि एंगल के सामने वाली साइड क्या होती है, परपेंडिकुलर, तब जो मेरा यहाँ पे जो ये लिखा हुआ है पॉइंट ये चेंज हो जाएगा, हाँ या नहीं? तब क्या मैं बोल सकता हूँ कि ये परपेंडिकुलर हो गया है, आप पेन हम यूज करते हैं ये, तब क्या ये मेरा परपेंडिकुलर हो जाएगा एंगल के सामने। अब ये है ना, क्योंकि एंगल ए पे है, ठीक है। हाइपोटेनियस क्या रहेगी हमारी, क्या चेंज हो जाएगी, नहीं, हाइपोटेनियस हाइपोटेनियस आ जाएगी, बेस इधर आ जाएगा, बस बेस हमारा कहाँ जाएगा, ये हमारा बेस हो जाएगा उस टाइम पे। ये बात हमें चीज़ थोड़ी थोड़ी ध्यान रखनी है। अब तो इसके हिसाब से साइन ए क्या होगा, अब ये तो भाई बेस नहीं रहा ना, ठीक है, अब ये परपेंडिकुलर हो गया है, तो इसके हिसाब से मेरा P अपॉन में H, H क्या दिया हुआ है, AC। पहला पार्ट क्लियर है, दूसरे पार्ट पे आते हैं कॉस ए। अगर हम साइन ए हमने जब निकाल लिया तो कॉस ए क्या होगा, अब हमको पता है बेस क्या है, ए बी, बेस क्या हमारा ए बी, हाइपोटेनियस क्या हमारी ए सी, तब ये हमारा। तो हमें यहाँ पे एक चीज ध्यान रखनी है कि किसकी बात कर रहे हैं जब हम एंगल की बात कर रहे हैं, ठीक है, किसकी बात कर रहे हैं, एंगल्स की बात कर रहे हैं, तो हमें बहुत ही ध्यान से चीज़ों को समझना है, ठीक है, जब हम एंगल्स की बात करते हैं। तो ये तो हमारी थी एंगल्स की बात, ठीक है। अब जिस टाइप के क्वेश्चन आएंगे, एक दो क्वेश्चन भी हम उस टाइप के एक दो देख लेते हैं आपके लिए, कि अगर एक राइट एंगल ट्रायंगल है ए बी सी, ये फाइव, ये साइड आपको ट्वेल्व दी हुई है, तो ऑब्वियसली ये थर्टीन आ जाएगी, आ जाएगी, तो आप निकाल लोगे पाइथागोरस थ्योरम से। आपसे पूछा गया है what is sine A tan C cosec C sec A, भाई इतनी सब चीज़ें आपसे एक साथ पूछ ली। ऐसे क्वेश्चन आपके एनसीईआरटी में आप जब देखोगे है ना, तो यहाँ पे हमें एक चीज़ क्या ध्यान रखनी होगी, वो हमें सोचना है साइन ए कॉसेक है, टेन है, सेक है। तो जब हम साइन ए निकालेंगे, जब हम साइन ए को निकालते हैं तो हमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होगा। फिर वही वाली बात बेटा, साइन ए यहाँ पे होगा है ना, तब हमारा ये क्या होगा, परपेंडिकुलर, हाइपोटेनियस तेरह है तो ट्वेल्व बाई थर्टीन। फिर ए वाला पार्ट निकाल लेते हैं, सेक ए पहले, अगर एंगल यहाँ पे तो ये परपेंडिकुलर हो जाएगा, ये बेस और ये हाइपोटेनियस। अब हमको पता ही क्या होती है, एच अपॉन में बी, एच कितना दिया हुआ है थर्टीन, बेस कितना है फाइव, तो ये कितना हो जाएगा थर्टीन बाई फाइव। तो हमने निकाल लिया पहले ए वाले पार्ट, जो ए वाले पार्ट में सबसे ज़्यादा डिफिकल्टी होती है। अब जब हम बात कर रहे हैं किसकी, टेन सी और कॉसेक सी की, तो इनको हमें क्या देखना है ध्यान से, वे टेन सी और कॉसेक सी में क्या हो जाएगा, ठीक है। चलो इनको भी एक बार देख लेते हैं, इनको क्यों छोड़े, इनकी भी एक बार पूरी जो पार्ट है वो भी हम देख लेते हैं कि इनमें क्या हो रहा है। तो जब हम इनको ध्यान से देख रहे हैं कि बेटा यहाँ पे अब की बार एंगल है और यहाँ एंगल होगा तो ये क्या होगा मेरा परपेंडिकुलर होगा, ये परपेंडिकुलर है या नहीं, ये हमारा बेस रहेगा फिर उस वाले केस के लिए, और ये हमारा हाइपोटेनियस है तो हाइपोटेनियस ही रहेगा, ये तो चेंज होता ही नहीं है। तो टेन सी पी अपॉन में बी मतलब फाइव बाय पी अपॉन में B, five by twelve. Cosec C, cosec C की जब हम बात कर रहे हैं तो बेटा एच अपॉन में पी, तो एच कितना दिया हुआ है तेरह, पी कितना दिया हुआ है पांच। तो ये देखो आप, ये दोनों आपस में इक्वल आ रहे हैं, आ रहे हैं, ये भी आपको बताएंगे कि इसमें भी एक रिलेशन बनेगा आगे आगे, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आप अभी समझ में आ गई हैं तो बताओ, ठीक है। आगे चलते हैं, थोड़ा सा पार्ट को और आगे के लेके जाते हैं।
इसके बाद आते हैं हमारे एंगल्स के ऊपर बातें, ठीक है। क्या आती है हमारी एंगल्स के ऊपर बातें इसमें स्टार्ट हो जाती है कि भाई साइन सिक्सटी डिग्री कितना होगा, कॉस थर्टी डिग्री कितना होगा। तो हम एक बार एंगल्स के ऊपर भी थोड़ी सी चर्चा करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम टेबल बनाना सीख लेते हैं। टेबल बनाने के बाद हम क्या करेंगे, इनको एक बार ज्योमेट्रिकली भी करेंगे, ठीक है। ज्योमेट्रिकली भी सारी चीज़ें करेक्ट हैं या नहीं है वो भी हम सीखेंगे। नाउ तो सबसे पहले बात जो आती है हमारी यहाँ पे टेबल के ऊपर, तो टेबल कैसे बनानी है वो बात बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले लिखना है आपको जीरो वन टू थ्री फोर, ये लिख दोगे, है या नहीं। जब आपने ये लिख दिया तो इसको डिवाइड कर दिया किससे, सबको कर दो फोर से डिवाइड। जैसे ही आपने फोर से डिवाइड किया, जैसे ही आपने फोर से डिवाइड किया तो क्या होगा, और उसका ले लो स्क्वायर रूट। फोर से डिवाइड करने के बाद इसका ले लो स्क्वायर रूट। भाई जब एग्जाम में या तो आप टेबल याद करके चले जाओ, टेबल याद नहीं कर पा रहे तो फिर इसको याद करो, कुछ चीज़ें तो याद करनी पड़ेगी ना। तो फिर आता है हमारा sine, cos, tan, cosec, sec, cot. चीज़ों को ध्यान से समझना है, ठीक है, हम लोगों को यहाँ पे। चलो पूरी टेबल आप लोगों के सामने आने वाली है, इसका ध्यान रखना है, ठीक है। तो जब हम यहाँ पे बात कर रहे हैं एक चीज़ के ऊपर कि कैसे हम इसको करेंगे, तो देखो थोड़ी सी चर्चा इसके ऊपर करते हैं टेबल के ऊपर। जल्दी से आप लोग ऊपर वाला पार्ट को सॉल्व करो कि क्या आएगा ऊपर वाले पार्ट को सॉल्व करने के बाद। ना तो जो ये पूरा पार्ट जो बना है हमारा, ठीक है, इसको अगर हम ध्यान से देखें जीरो अपॉन, तो बेटा ये कहीं ना कहीं कितना आ जाएगा मेरा, इसको सॉल्व करने के बाद we know that कि ये वन अपॉन में टू हो जाएगा, या नहीं हो जाएगा। इसको सॉल्व करने के बाद क्या पता ये, ये भी ये हमारा क्या हो जाएगा वन अपॉन में रूट टू, क्योंकि टू से कट करेंगे तो यहाँ नीचे टू आ जाएगा, ऊपर वन है तो क्या आएगा वन अपॉन में रूट टू। भाई रूट थ्री तो होता नहीं, फोर का क्या हो जाएगा टू, वन का तो वन ही रहेगा, ठीक है। इनको सॉल्व करने पे ये आया हमारा। अब ये तो जीरो ही रहेगा, जीरो को किसी से भी डिवाइड करने पे कोई जीरो को फर्क ही नहीं पड़ता, वो तो कहेगा मैं तो ऐसे ही हूँ, ठीक है, तो जीरो ही रहेगा। तो जीरो आ गया, वन बाई टू आ गया, वन अपॉन में रूट टू आ गया, भाई रूट थ्री बाई टू भी आ गया और वन भी आ गया। ये सब चीज़ें हमारी यहाँ पे आ गई। थोड़ा सा अब इसको और देखते हैं।
भाई ये क्या पार्ट था हमारा, साइन। कॉस को कैसे याद करें सर, कॉस का तो बताओ कुछ, ठीक है। जब आपको साइन याद हो गया है, ठीक, मैं मान के चल रहा हूँ कि आपको साइन याद हो गया, ये पेन चलेगा क्या इस पे, नहीं दिखेगा। और कौन सा कलर लें, रेड, रेड भी नहीं दिख रहा सही से, हाँ ग्रीन ले लेते हैं, ठीक है। भाई साइन के साथ आपको कॉसेक का रूल पता है, भाई साइन और कॉसेक तो आपस में बिल्कुल कह सकते हैं रेसिप्रोकल है, है ना, या फिर हम कह सकते हैं एक दूसरे के शत्रु हैं, बिल्कुल रेसिप्रोकल है, तू यहाँ जाएगा तो मैं तो ये नहीं करूँगा, वो वाली बात है। तो कॉसेक क्या होगा बेटा, रेसिप्रोकल कर दो, तो ये कितना हो जाएगा भाई, ये कितना हो जाएगा मेरा टू हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा रूट टू हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा टू बाई रूट थ्री हो जाएगा। अब बात आती है इसके आगे का बताओ, ये तो सही है, वन को किसी से भी डिवाइड करो तो वन ही आएगा, भाई वन को किसी से भी डिवाइड करें तो वन ही आएगा। बात आती है यहाँ पे, ये तो ज़ीरो है, ज़ीरो को किसी से भी डिफाइन डिवाइड करते हैं तो क्या आता है हमारा, ज़ीरो ही आता है। भाई किसी नंबर को, ठीक है, हम ज़ीरो से डिवाइड करते हैं, zero by four, zero by two, zero by three, तो ज़ीरो ही आएगा। बट अगर मेरा वन अपॉन ज़ीरो हुआ तो अब क्या आता है, इन्फिनिटी, जिसको हम कहते हैं नॉट डिफाइंड, ठीक है, क्योंकि ये क्या हो जाएगा मेरा वन अपॉन ज़ीरो। ये बात हमें ध्यान से सुननी है, ठीक है, समझनी भी है। तो वन अपॉन ज़ीरो हमारा नॉट डिफाइंड। नाउ इसके साथ साथ ये तो हमारा किसका केस था, साइन और कॉसेक का। अब हम बात करते हैं जब कॉस की, तो बेटा कॉस को ना यहाँ से उल्टा करके लिख लो, चीटिंग करनी आती है, इसको यहाँ से उल्टा करके लिखो, वन है, फिर रूट थ्री बाई टू हो गया है, फिर वन बाई रूट टू हो गया है, फिर वन बाई टू हो गया है, फिर जीरो हो गया है, तो ये हमारा आ गया, ठीक है। यहाँ तक उतार लो जल्दी से। इसके बाद हम आगे चलते हैं फिर, आ, more colour, more colour, red दिख नहीं रहा, वाइट दिख रहा है, तो वाइट को ही ले लेते हैं ना, वाइट को ही ले लेते हैं फिर। नाउ अब ये पार्ट हमको यहाँ तक का पार्ट सब क्लियर है, तो इसके आगे अब थोड़ा सा और समझते हैं चीज़ को। भाई टेन क्या था, साइन अपॉन में कॉस, टेन क्या था, साइन अपॉन में कॉस, तो जीरो अपॉन में वन, मैंने अभी क्या बोला, जीरो अपॉन वन करोगे तो जीरो ही मिलेगा। किसी से भी, किसी भी नंबर को डिवाइड में ले आओ जीरो के नीचे तो आपको जीरो मिलेगा, ठीक है। तो ये कितना हो गया बेटा यहाँ पे टू, इन दोनों को डिवाइड करने पे टू से टू कट जाएगा, वन अपॉन में रूट थ्री, इनसे कट करेगा तो वन आ गया, टू से टू कट गया तो रूट थ्री और वन अपॉन जीरो, फिर वन अपॉन जीरो, और वन अपॉन जीरो क्या होता है हमारा, नॉट डिफाइंड. और अगर मुझे टेन का पता है, टेन किसका हमारा हो जाएगा कॉट का, भाई टेन किसका हो जाएगा, कॉट का। तो ध्यान रखनी है ये सब चीज़ें हमें जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये कितना हो जाएगा हमारा रूट थ्री, ये हो जाएगा वन, ये हो जाएगा वन अपॉन में रूट थ्री और ये हो जाएगा जीरो। ठीक है, ये सब चीज़ें हमको यहाँ पे आगे आगे हमको ध्यान रखनी होंगी। ठीक है, टेन की भी कॉट की भी। फिर इसको हम क्या करेंगे, यहाँ से उल्टा करके लिख लो आप, ये वन हो गया, ये टू बाई रूट थ्री हो जाएगा, चेक करते रहो चाहे, ये रूट टू हो गया, ये टू हो गया और ये, ठीक है, ये सब चीज़ें हमारे यहाँ पे को याद रखनी होंगी। क्योंकि देखो ये ज़ीरो है तो one upon zero not define. ठीक है, तो ये हमारी पूरी टेबल कंप्लीट हो गई। इससे हमने अपनी पूरी टेबल को क्या कर लिया यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है, आपको ये याद रखनी है। अब जब हमारी टेबल हो चुकी है तो आगे का हम जब लेते हैं पोर्शन, बहुत ध्यान से समझेंगे उस पोर्शन को कि अब हम ज्योमेट्रिकली भी प्रूफ देखेंगे किसका, थर्टी और सिक्सटी का। थर्टी डिग्री और सिक्सटी डिग्री का ज्योमेट्रिकली प्रूफ एग्जाम में पूछ चुके हैं, तो ध्यान रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि थर्टी डिग्री और सिक्सटी डिग्री का ज्योमेट्रिकली प्रूफ आया था दो नंबर और तीन नंबर के क्वेश्चंस में। तो अगर हम एक इक्विलेटरल ट्रायंगल लें, ध्यान से समझना बात, अगर हमने एक इक्विलेटरल ट्रायंगल लिया, हमें यहाँ पे क्या देखना है, थर्टी डिग्री और सिक्सटी डिग्री का ज्योमेट्रिकली प्रूफ क्या होगा, ये चीज। तब मुझे समझाओ एक चीज, ये भाई कितना हो जाएगा, इक्विलेटरल ट्रायंगल है, परपेंडिकुलर हमने डाल दिया है, क्या डाल दिया हमने, परपेंडिकुलर डाल दिया, ठीक है। अब भाई ये साइड भी मेरी मैंने माना था, चलो ए मान लेते हैं, इसको भी ए माना, इसको भी ए माना, इसको हमने ए बाई टू मान लेंगे, फिर ये भी ए बाई टू हो जाएगी और ये साइड हमको ए दी। इक्विलेटरल ट्रायंगल है, सारी साइड्स इक्वल होंगी। और we know that equilateral triangle पे अगर हम परपेंडिकुलर डालते हैं तो उसको दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करते हैं, क्यों, दोनों ट्रायंगल हमारे क्या हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे बाय आर एच एस। और अगर हमारे दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हैं तो क्या होगा, by C P C T we can say that this two sides are equal. तो इसलिए हमारे दोनों ट्रायंगल यहाँ पे क्या है, कॉन्ग्रुएंट, और ये दोनों एंगल भी आपस में इक्वली डिवाइड हो जाएंगे, तो ये भी थर्टी है और ये भी थर्टी डिग्री है। ये बात I think सबको क्लियर हो गई होगी। दूसरी चीज, इक्विलेटरल ट्रायंगल में हाइट कैसे निकालते हैं? इक्विलेटरल ट्रायंगल में अगर हमको हाइट निकालनी हो तो हाइट निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, under root under root three upon two A, ठीक है। ये हमारा क्या होता है, इक्विलेटरल ट्रायंगल में हाइट निकालने का फॉर्मूला। नहीं आई बात समझ तो एक काम करो, इस वाले ट्रायंगल में पाइथागोरस थ्योरम लगा दो और ये वाली साइड निकालो, तब आपको आंसर यही मिलेगा। क्या मिलेगा, under root three upon two A. ये तो कर सकते हो ना। फिर क्या करना, अगर नहीं आई समझ में तो ए डी स्क्वायर कैसे निकालेंगे, A B square minus B D square, तब आपको ए डी कितना मिलेगा, अंडर रूट थ्री अपॉन ठीक है, इतनी तो बात आ गई होगी समझ में। अब हम आगे चलते हैं, चीज़ों को देखते हैं। तो ये पूरा पार्ट हमारा जब बनके तैयार हो जाएगा एग्जाम में, ठीक है, तब इसके आगे हमको देखना है एंगल्स। साइन 60 डिग्री, भाई ये मेरा 60 वाला पार्ट है, ध्यान से समझना बेटा चीज़ों को, अब थोड़ा सा आपको ध्यान से, 60 वाला पार्ट ये वाला पार्ट, तो 60 में चलो मैं नहीं ले-, कुछ लिखता, एंगल के सामने वाली साइड परपेंडिकुलर, ठीक है, तो ए डी यस अपॉन में ए बी, तो ये कितना था अंडर रूट थ्री अपॉन में टू ए, ये भी कितना था मेरा ए था, तो हमारा क्या हो जाएगा ए से ए कैंसिल, क्या बचेगा अंडर रूट थ्री अपॉन, तो साइन सिक्सटी की वैल्यू यही होती है under root three upon two, yes और नो, ठीक है। अब जब हमने ऐसी साइन निकाला है तो ऐसी हम कॉस को भी निकाल सकते हैं। चलो चेक करते हैं कि ये तो हमारा साइन का पार्ट था, तो अगर हम क्या निकाल रहे हैं यहाँ पे कॉस, पहले साइन को उतार लो आप लोग, तो इसके बाद जब मैं इसमें ही अगर हम्म, जब मैं इसी में अगर हमको यहाँ पे निकालना पड़ जाए साइन थर्टी डिग्री, तब क्या करना होगा, चेक कर लिया था, वेरीफाई किया था, आंसर सही आया था साइन सिक्सटी का, थर्टी का और चेक करते हैं। तब एंगल के सामने वाली साइड, एंगल के सामने वाली साइड क्या होती है हमारी, बताओ भाई क्या होती है, परपेंडिकुलर होती है, ठीक है, क्या होती है हमारी परपेंडिकुलर। तो फिर हमको पता है ये हमारी क्या थी, एंगल के सामने वाली साइड, ठीक है, तो ये हमारी परपेंडिकुलर हो गई। अब बात ध्यान से रखनी है कि हमको पता है कि अगर ये परपेंडिकुलर है इस ट्रायंगल में, भाई हमने क्या लिया है, ये ट्रायंगल है, ठीक है, तो ये हमारी क्या होगी हाइपोटेनियस, ये क्या हो जाएगा हमारा बेस। तो अब हम पी बी डी अपॉन में क्या लिखेंगे, ए बी, हाइपोटेनियस तो चेंज नहीं होगी, ये पहले ही बताया था। तो ये कितना दिया हुआ है बी डी, बी डी जो हमको दिया हुआ है ए बाई टू दिया हुआ है, ए बी कितना दिया हुआ है, ए दिया हुआ है, सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा A by two into one by A, तो वन बाई टू। चेक कर भाई, साइन थर्टी क्या होता है मेरा वन बाई टू ही होता है। तो यहाँ तक की कहानी आई थिंक सबको समझ में आ गई होगी। इसी टाइप से आप यहाँ पे टेन सिक्सटी निकालो, कॉट सिक्सटी निकालो, कॉसेक थर्टी निकालो, सारे एंगल आप वेरीफाई कर सकते हो, ठीक है। तो ये थे हमारे थर्टी और सिक्सटी के केसेस जो हमने यहाँ पे डिस्कस किए। अब इसके बाद जो आता है हमारा वो होता है फोर्टी फाइव। ये फोर्टी फाइव को करके बताओ वेरीफाई, बेटा वेरीफाई तो जीरो नाइन्टी भी होते हैं, ठीक है, बट वो एग्जाम में इतना नहीं पूछे जाते। तो अभी एग्जाम का टाइम चल रहा है तो हम जो जो पार्ट हमारा इंपॉर्टेंट है उसको ही डिस्कस कर रहे हैं। सारी चीज़ें एनसीईआरटी में दी हुई हैं, वहाँ पे हमारे क्या होता है, अगर आप देखोगे तो एंगल पास आता रहता है, क्लोज होते रहता है, ठीक है, ये सब चीज़ें। दूसरी वाले में अगर हम ये करते हैं तो यहाँ से एंगल डिक्लाइन होता रहता है। तो ये सब चीज़ें हमारे जीरो नाइन्टी के केसेस में होती हैं। बट जो एग्जाम में आते हैं, अभी हम एग्जाम टाइम है तो उनको ही डिस्कस करेंगे जो हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है।
अब आती है बात 45 डिग्री की। सर 45 के केस में क्या करेंगे कि सर अगर 45 डिग्री है तब हम क्या करेंगे वो बताओ। तो बेटा देखो 45 वाले केस में हम एक क्या लेते हैं, हम यहाँ पे एक एंगल लेते हैं isosceles right angle triangle. Isosceles right angle triangle, ये बात ध्यान से समझना, ठीक है। A B C isosceles right angle triangle हम यहाँ पे यूज करेंगे और ये हमको पता है कि ये कितना है आइसोसेलेस राइट एंगल ट्रायंगल में। अगर हमारी साइड ये भी ए है, ये साइड भी ए है, तो ए से कितना आएगा, यस और नो। पाइथागोरस थ्योरम से इतना तो आप निकाल सकते हो। और आइसोसेलेस ट्रायंगल है, दोनों साइड अगर इक्वल है तो ये दोनों एंगल भी इक्वल होंगे, ये एंगल भी 45 होगा, ये एंगल भी 45, यस और नो। अब अगर मुझे निकालना है साइन 45, क्या होता है, ए बी अपॉन में ए सी, तो बेटा ए अपॉन में रूट टू ए कितना हो जाएगा, वन अपॉन में रूट, ठीक है। कॉस 45, कॉस 45 क्या होता है, बी सी अपॉन में ए सी, सॉरी हाँ सही तो है, B C upon A C, sorry किस चीज़ की, ए अपॉन में रूट टू ए, तो वो भी हमारा क्या हो गया, वन अपॉन में रूट टू। ये बात ध्यान रखेंगे, tan forty five P upon B तो वन आ जाएगा। तो ये थी हमारी सारी ज्योमेट्रिकली प्रूफ जो हमको यहाँ पे आज डिस्कस करने थे। थोड़ा सा आगे और चलते हैं। अब जो पार्ट है ये कभी-कभी आप लोग कहते हैं सर एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, बट बेटा मैं कह रहा हूँ ये चीज़ अगर आप इलेवेंथ और ट्वेल्थ में जाते हो तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है, ठीक है। हम बात किसकी कर रहे हैं, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स के ऊपर, कि जब हम देख रहे हैं यहाँ पे कि कॉम्प्लीमेंट्री एंगल में अगर एक एंगल थीटा होगा तो दूसरा एंगल क्या होगा, 90 माइनस थीटा। आप सबने फॉर्मूले पढ़े हैं, उनको वेरीफाई भी करेंगे अभी हम। भाई साइन 90 माइनस थीटा क्या होता है, cos theta. Cos 90 minus theta क्या होता है, साइन थीटा। और tan 90 माइनस थीटा क्या होता है, कॉट थीटा। अब कॉसेक 90 माइनस थीटा क्या होता है, सेक थीटा। और सेक 90 माइनस थीटा क्या होता है, कॉसेक थीटा। दूसरी बात, अब हमारा आ गया 9 10 और कॉट, कॉट 90 माइनस थीटा क्या होता है, टेन थीटा। अब बच्चे कह रहे सर नहीं होता याद, इत-, अगर भूल गए फॉर्मूले तो कुछ बच्चे होते हैं जो भूल जाते हैं फॉर्मूले, ठीक है, फॉर्मूले भूलने नहीं है बेटा, यहाँ पे हम ध्यान रखनी है चीज़ों को। पहले तो आप ये लोग उतारो, ठीक है, ये सब आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। अब ध्यान से समझेंगे एक चीज़ को, अगर ये एंगल थीटा है, ये एंगल 90 माइनस थीटा। और देखो थोड़ी सी चीज़ों पे ध्यान रखना, बहुत सारी चीज़ों को अभी आप लोग क्या करते हो कि सर बोर्ड में कट गया है, बोर्ड में नहीं आएगा, ये वाला पार्ट बोर्ड में नहीं आएगा, क्वाड्रेटिक इक्वेशन में ये वाले क्वेश्चंस बोर्ड में नहीं आएंगे, पॉलिनोमियल में ये वाले क्वेश्चन बोर्ड में नहीं आएंगे। बेटा थोड़ा सा आगे की भी सोचना स्टार्ट करो चीज़ों को लेके, ठीक है। कभी कभी हम ना अभी चीज़ों को छोड़ देते हैं, बट जब आगे हम पढ़ते हैं ना तब हमको लगता है कि दूसरे बच्चों को तो आती है, हमें तो नहीं आता, हमने तो छोड़ दिया था उस समय पे। तो कवर करो चीज़ों को, ठीक है, क्योंकि टेंथ का इतना बड़ा सिलेबस नहीं है जो आप कवर नहीं कर सकते, बहुत छोटा सा सिलेबस है। मैं कहता हूँ नाइन्थ का सिलेबस ज़्यादा, अगर आप देखोगे तो वो ज़्यादा डिफिकल्ट है, ठीक है, टेंथ के सिलेबस से, क्योंकि टेंथ में चीज़ें बहुत ईजी और बहुत छोटी सी चीज़ें दी हुई हैं, ऐसा कुछ बहुत ही बड़ा कुछ नहीं दिया हुआ कि हमें ये भी करना है ये भी करना है। नाइन्थ में अगर आप देखोगे तो चैप्टर्स जो हैं, एरिया ऑफ पैरेललोग्राम हट चुका है, बट अगर वही चैप्टर अगर कोर्स में हो ना तो मैं कह रहा हूँ पूरे कहते हैं जितनी भी बुक है नाइन्थ की उसके अकेले वगैरह चैप्टर है वो। तो बहुत सारी चीज़ें दी हुई है नाइन्थ के सर्कल और नाइन्थ के अगर हमने एरिया ऑफ पैरेललोग्राम ध्यान से करें अच्छे से तो आपकी आगे इलेवंथ ट्वेल्थ के बहुत सारे कॉन्सेप्ट क्लियर होते रहेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें थोड़ा सा हमें ध्यान रखनी है। नाउ अब अगर हम बात करते हैं यहाँ पे, इसको समझते हैं चीज़ों को कि ये आए कैसे सारे फॉर्मूले। बेटा ध्यान से समझना, साइन थीटा क्या था बताओ, आप कहोगे सर ए बी अपॉन, मैं बिल्कुल एग्री कर दूंगा तुम्हारी बात पे, ठीक है, बिल्कुल सही। साइन 90 माइनस थीटा क्या था? अच्छा आप कहोगे सर 90 माइनस थीटा निकाल लेते हैं अभी, ये हमारा क्या हो जाएगा परपेंडिकुलर, अब तो पता लग गया होगी ना, डायरेक्ट लिख दूं, वो हमारी हाइपोटेनियस हो जाएगी। चलो ये बात भी मान ली। कॉस थीटा क्या होगा? आप कहोगे सर अभी तो बताया बी सी अपॉन में ए सी। तो ध्यान से देखो क्या ये दोनों सेम नहीं आ रहे, ये सब चीज़ें खोज कैसे करी है, ऐसी तो करी है कि क्या ये दोनों चीज़ें सेम नहीं आ रही। अच्छा तो ये तो सेम आ गई, मतलब फॉर्मूला बन गया कि साइन 90 माइनस थीटा मेरा कॉस थीटा के इक्वल होगा होगा। इसी टाइप से हम सारे के सारे पार्ट भी कर सकते हैं, इसी टाइप से हम क्या कर सकते हैं अपने सारे पार्ट्स को भी कर सकते हैं। तो ये सब चीज़ें हमें यहाँ पे ध्यान रखनी है, ठीक। Now come to the next point. जब हमने ये वाले पार्ट कर लिया है तो थोड़ा सा आगे की तरफ और चलेंगे, ठीक है। यहाँ पे हम हमें जो चीज़ें समझनी है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर हम एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू की बात कर रहे हैं, वो क्या है हमारी trigonometry आइडेंटिटीज।
Trigonometry आइडेंटिटीज एक ऐसा, अगर हम बात कर रहे हैं, एक ऐसी इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि एग्जाम में मैं कहता हूँ बहुत बार पूछा जाएगा और बहुत सारे क्वेश्चन इसके ऊपर पूछे जाएंगे। आगे आपको अगर इलेवन ट्वेल्थ में भी जाना है तो वहाँ पे इसका बहुत रोल रहेगा। तो क्या होती है ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज और कैसे हम इनके क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, उनकी भी ट्रिक्स देखेंगे, ठीक है। पहले हम यहाँ पे देखेंगे कि मेन मेन इनके फॉर्मूले क्या हैं। Sine square theta plus cos square theta is equals to one, ये आप सबने पढ़ा है, बट ये होता क्यों है ये भी जानना बहुत जरूरी है। ये होता क्यों है, सब चीज़ों को जब तक जानेंगे नहीं तब तक मजा नहीं आता। तो बेटा देखो साइन, जब हमने साइन लिखा है तो यहाँ पे साइन थीटा कितना आया होगा, अगर ये थीटा है तो ठीक, साइन थीटा कितना आया होगा आपको होगा सर ए बी अपॉन में ए सी, इसका होल स्क्वायर आया होगा, प्लस कॉस थीटा कितना आया होगा बी सी अपॉन में ए सी, इसका होल स्क्वायर हुआ होगा। तब ये कितना हो गया ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर अपॉन में ए सी का स्क्वायर। और we know that Pythagoras theorem क्या कहेगी कि ए बी प्लस बी सी का स्क्वायर किसके बराबर होगा, ए सी के स्क्वायर के। बन गया फॉर्मूला। फॉर्मूले याद नहीं करने हैं, बनाने हैं अपने आप, ये सब बने हुए हैं चीजें हैं, ठीक है। ये sine square theta plus cos square theta is equals to one होता है, ठीक है। नाउ इसके आगे चलते हैं। हम्म। तो अभी तक जो हमने पढ़ा था वो हमने यहाँ पे देखा, ठीक है, कि हमने sine square theta plus cos square theta is equals to one को हमने यहाँ पे अभी प्रूफ किया था। जब उसके आगे हम चल रहे हैं sine square theta plus cos square one हो गया है। अगला फॉर्मूला देखते हैं सेक स्क्वायर थीटा। क्या देखना है अगला फॉर्मूला हमें, sec square theta minus tan square theta is equals to one, ठीक है, ये बात भी हमें ध्यान रखनी है। तो बेटा यहाँ पे अब इस फॉर्मूले में कुछ चीजें आपको ध्यान रखनी होंगी, यही फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है। सीधा एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेते हैं इस टाइप से, ध्यान से देखें तो ये इस टाइप से लिखा हुआ है, तो हमको पता है कि sec theta minus tan theta किसका रेसिप्रोकल होगा, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी है कि सेक प्लस टेन और सेक माइनस टेन एक दूसरे के रेसिप्रोकल हैं, दोनों को मल्टीप्लाई करने पे वन आता है। एग्जाम में फाइव टू सिक्स टाइम इस टाइप का क्वेश्चन आया होगा, ठीक है, तो ध्यान रखनी ये चीज। सेम अगर हम बात कर रहे हैं इससे आगे कॉसेक और कॉट की, तो वहां पे भी हमारी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है थ्योरी, ठीक है। वो तो आपको पता ही होगा कॉसेक स्क्वायर थीटा को वन प्लस कॉट लिखते हैं, कॉट को लिखते हैं कॉसेक माइनस वन, यहीं से निकल जाती हैं सब चीज़ें तो। बट जो चीज़ें आपको याद रखनी है आगे के लिए कि cosec theta minus cot theta, cosec theta plus cot theta is equals to one. तो कॉसेक थीटा कितना होगा, वन अपॉन में cosec theta plus cot theta, ये बात, ये इसका क्या होता है हमारे आपस में एक दूसरे के रिवर्स, ये निकालना है तो ये इसका रेसिप्रोकल होगा। तो ये हमारी आज की क्लास थी जिसमें हमने केवल trigonometry के ऊपर बात की थी। नेक्स्ट क्लास में हम जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं और जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं उनको यहाँ पे डिस्कस करेंगे। दो क्लास और लेंगे trigonometry की जिसमें मोस्टली क्वेश्चन हमारे आइडेंटिटीज बेस्ड रहेंगे जो कि हमारे एग्जाम में आते हैं। तब तक के लिए आपको ये सारे फॉर्मूले लर्न करने हैं, चैनल पे बने रहे, नोटिफिकेशन की बेल को बजा, आप लोग क्या करना है, जो हमारी बेल है उसको आप नोटिफाई कर दीजिए, जिससे आगे की वीडियोस जब भी आए तो आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। ठीक है, तब तक के लिए आपको सारे फॉर्मूले याद करने हैं। Thank you everyone.